इस बारिश के मौसम में आलू और प्याज की कुरकुरी पकौड़ी खाना किसे पसंद नहीं है। आज हम बनाने वाले हैं आलू और प्याज की इतनी कुरकुरी पकौड़ी कि आपको खाकर मज़ा ही आ जाने वाला है। जिन्हें बनाना बहुत ही आसान है और खाने वाला आपसे इनको बार बार मांगेगा। इन टेस्टी पकौड़ी के साथ सॉस हो, हरी चटनी हो या फिर चाय हो तो इनका स्वाद दुगना हो जाता है। तो आइए देख लेते हैं हमने इन पकौड़ियों को कैसे बनाया है। हमने लिया है एक बड़ा बाउल और उसमें हम डालेंगे दो चमचे बेसन और आधा चमचा हमने यहाँ पर लिया है गेहूँ का आटा। गेहूँ का आटा मिलाकर अगर हम पकौड़ी बनाते हैं तो इससे इसमें बहुत अच्छा कुरकुरापन आ जाता है। अब इसमें एक चम्मच डालेंगे अजवाइन, आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच नमक हम इसमें डाल देंगे। अब इसे और ज़्यादा टेस्टी और हेल्थी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं पंद्रह से बीस करी पत्ता। उनको हम रफली ऐसे ही तोड़कर डाल देंगे। आधा चम्मच लाल मिर्च हम इसमें डाल देंगे। आप अगर थोड़ा तीखा खाना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च और ऐड कर लीजिए। अब थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डालेंगे और इसका एक बैटर बनाकर रेडी कर लेंगे। पानी को यहाँ हम थोड़ा थोड़ा कर कर इसमें ऐड करेंगे। अगर हमारा बैटर ज़्यादा पतला हो जाएगा तो उसकी पकौड़ी अच्छी नहीं बन पाएगी। अब हमने लिया है एक विस्कर और उसकी हेल्प से आटे की सारी गुठलियाँ ख़त्म कर लेंगे। देखिए, एक से दो मिनट में ही हमारे आटे की सारी गुठलियाँ ख़त्म हो जाएगी और बहुत अच्छा सा बैटर बनकर रेडी हो जाएगा। तो चलिए, रेडी है हमारा बैटर, ना ही ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। अब इसको पाँच से छः मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। पाँच से छः मिनट के रेस्ट के बाद आटा अच्छे से फूल जाएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच बेकिंग सोडा। इससे हमारी जो पकौड़ी बनेंगी वो बहुत ही क्रिस्पी और फूली फूली बनेंगी। देखिए, बेकिंग सोडा डालने के बाद इसमें कितने अच्छे से बबल आ गए हैं। तो चलिए आइए अब तैयारी कर लेते हैं आलू और प्याज की। अब सबसे पहले हम करने वाले हैं आलू की कटिंग। तो पकौड़ी के लिए जब हम आलू की कटिंग करें तो ना ही वो ज़्यादा पतली हो और ना ही ज़्यादा मोटी। इस तरीके से हमारा स्लाइस रहना चाहिए जो कि बहुत अच्छा शेप माना जाता है। तो बस इसी तरीके से सारे आलू की कटिंग कर कर रख लेंगे।
अब बारी आती है प्याज की, तो प्याज को भी हम गोल शेप में ही कट करेंगे। आपको पकौड़ी की कौन सी शेप ज़्यादा अच्छी लगती है आप कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। देखिए प्याज को हमने ना ही ज़्यादा मोटा रखा है और ना ही ज़्यादा पतला, तो इसी तरीके से हम सारे प्याज को भी कट कर कर रख लेते हैं। अब हम लेंगे एक लोहे की कढ़ाई और उसमें डालेंगे हम सरसों का तेल। यहाँ हम पकौड़ी बनाने के लिए पीली सरसों का तेल यूज़ कर रहे हैं। सरसों के तेल में बनाई गई पकौड़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती हैं। अब जो मैं आपको ये ट्रिक बताने वाली हूँ ना, इससे तो पकौड़ी का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। यहाँ हमने स्पून में लिया है थोड़ा सा नमक और पानी। तेल गर्म होने के बाद ही हम इसको इसमें डाल देंगे। तेल से आवाज़ें आने लगेगी, इसमें से थोड़ी सी छींट आएगी, तो इसीलिए हमने यहाँ पर प्लेट को इस पर ढक दिया है। एक मिनट भी नहीं लगेगी, इसकी आवाज़ थोड़ी सी कम हो जाएगी, तो तब हम इसकी प्लेट को हटा देंगे। ये देखिए तेल बहुत ही ज़्यादा साफ़ हो गया है। तेल तो रेडी है, अब बैटर भी देख लेते हैं। देखिए बैटर भी हमारा बहुत अच्छा बना है, ना ही पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। पकौड़ी बनाने के लिए इसी तरह का बैटर बिल्कुल परफेक्ट माना जाता है। अब आलू का एक स्लाइस लेंगे और उसको बैटर में अच्छे से डिप करने के बाद एक्स्ट्रा को पोंछ देंगे और फिर ये जाएगा कढ़ाई के अंदर। इसी तरीके से हम सारी आलू की पकौड़ियों को बनाकर तैयार कर लेंगे। पकौड़ियों को तेल में डालने से पहले तेल का टेम्परेचर ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि तेल अगर ज़्यादा गर्म हुआ तो पकौड़ी जल जाएंगी और अंदर तक सिक नहीं पाएंगी, और अगर तेल ठंडा हुआ तो पकौड़ियों में भर जाएगा, पकौड़ी तब भी अच्छी नहीं बनेगी। ये देखिए हमारी पकौड़ी कैसे पूरी की तरह फूल गई है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखते हुए ही पकौड़ियों को बनाइए। पकौड़ियाँ कुरकुरी बनाना चाहते हैं तो बार-बार इसको अल्टा-पल्टी करते रहिए। देखिए पकौड़ियों में कितना अच्छा कलर आया है। इनको अच्छे से अल्टा-पल्टी करते हुए दोनों साइड से सेक लेंगे जब तक कि ये अच्छे से कुरकुरी ना हो जाएं। हमारी पकौड़ी तो बहुत अच्छी कुरकुरी हो गई है और इनमें कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। अब हम इनको निकाल लेते हैं और जो एक्स्ट्रा ऑयल रहेगा उसको वहीं पे ही निकाल देना है। अब बारी आती है प्याज की, तो प्याज को भी हम ऐसे ही डिप करेंगे और एक्स्ट्रा बैटर को वहीं पर ही निकाल देंगे और फिर जाएगी वो तेल के अंदर। तो इसी तरीके से हम सारी पकौड़ियों को बनाकर रेडी कर देंगे, अल्टा पल्टी करते रहेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे।
प्याज की पकौड़ी भी बनकर बिल्कुल रेडी है। इनको भी अल्टा पल्टी करके अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो गर्मा गर्म आलू और प्याज की पकौड़ी रेडी है सर्व करने के लिए। अगर आपको हमारी recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमें आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। तो फिर मिलते हैं किसी और नई और टेस्टी recipe के साथ। Thank you for watching.